jammu kashmir में सेना को बड़ी कामयाबी मिली है। बता दें कि सेना ने आज सुबह सुबह तीन आतंकवादियों को मार गिराया है। jammu kashmir के kupwara में सुबह सुबह एनकाउंटर हुआ। भारतीय सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी हाथ लगी। jammu kashmir के kupwara जिले में एलओसी यानी कि नियंत्रण रेखा के पास चलाए गए अलग अलग दो ऑपरेशंस में तीन आतंकवादी ढेर हुए हैं। भारतीय सेना ने गुरुवार को यह जानकारी दी। इंडियन आर्मी के एक अधिकारी ने बताया कि माछिल और तंगधार इलाकों में यह ऑपरेशन बुधवार को शुरू किया गया था। श्रीनगर स्थित सेना की चिनार कोर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में कहा है, घुसपैठ की आशंका के बारे में खुफिया जानकारी के आधार पर भारतीय सेना और jammu kashmir पुलिस ने 28 और 29 अगस्त की दरमियानी रात को माछिल kupwara के सामान्य क्षेत्र में एक संयुक्त ऑपरेशन शुरू किया। इसमें कहा गया कि खराब मौसम में संदिग्ध गतिविधि देखी गई और सैनिकों ने प्रभावी गोलीबारी की, दो आतंकवादी मारे गए। सेना ने बताया कि तंगधार इलाके में एलओसी पर चलाए गए एक अन्य अभियान में एक और आतंकवादी के मारे जाने की आशंका है। फिलहाल विस्तृत जानकारी का इंतजार है। यह ऑपरेशन jammu kashmir के kupwara में सेना और पुलिस ने मिलकर चलाया था। घुसपैठ विरोधी अभियान था ये। jammu kashmir के kupwara जिले में नियंत्रण रेखा पर गुरुवार को दो अभियानों में तीन घुसपैठियों के मारे जाने की संभावना है। बता दें कि सेना की तरफ से तलाशी अभियान चलाया जा रहा था। इस बीच jammu kashmir के राजौरी जिले में 28 अगस्त को आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ के बाद तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। अधिकारियों ने बताया है कि 28 अगस्त को रात साढ़े नौ बजे गांव खेरी मोहरा, लाठी और दंथल इलाके में तलाशी अभियान शुरू किया गया। jammu kashmir पुलिस ने कहा कि तलाशी अभियान के दौरान 28 अगस्त को करीब पौने बारह बजे आतंकवादियों के साथ संपर्क स्थापित हुआ और खेरी मोहरा इलाके के पास आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच गोलीबारी हुई। इससे पहले बुधवार को सेना की उत्तरी कमान के commander lieutenant general M V Suchindra Kumar ने 16 कोर के commander lieutenant general Naveen Sachdeva के साथ सुंदरबनी सेक्टर में नियंत्रण रेखा पर अग्रिम इलाकों का दौरा किया था और सुरक्षा स्थिति की समीक्षा की। उन्हें क्षेत्र में सुरक्षा बलों के बीच तालमेल और अभियान संबंधी तैयारियों के बारे में जानकारी दी गई। सेना कमांडर ने फॉर्मेशन की सहायक इकाइयों का भी दौरा किया और सभी रैंकों को व्यापक अभियान संबंधी तत्परता बनाए रखने के लिए प्रोत्साहित किया। सेना कमांडर ने रोमियो फोर्स के GOC major general Manish Gupta के साथ अंदरूनी इलाकों में सैनिकों से मुलाकात की और उन्हें क्षेत्र में अभियान संबंधी तैयारियों और सुरक्षा स्थिति के बारे में जानकारी दी। सेना कमांडर ने सैनिकों की सराहना की और सभी रैंकों को भविष्य की चुनौतियों के लिए उच्च मनोबल और व्यावसायिकता बनाए रखने के लिए प्रोत्साहित किया। फिलहाल jammu kashmir से खबर यह है कि सेना ने तीन आतंकवादियों को मुठभेड़ में मार गिराया है। सेना के लिए बड़ी सफलता है। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।